मसकार दोस्तो मेरा नाम है देवेंद्र और आप देख रहे हमारा यूटूब चनाल देवमातो दोस्तो आप लोग को मैं वेग टूबेग वीडियो दे रहा हूँ टूरिजम पलेश के और फेमस पलेशेस के बारे में तो आज की इस टोपिक है नेतरहाट तो दोस्तो नेतरहाट के बारे में मैं आप लोग को बताऊंगा जो जहारखन में इस्तित नेतरहाट एक टूरिजम पलेश है तो दोस्तो चली यहीं से वीडियो को इस्टार्ट करते हैं नेतरहाट भारत के जारखन राइच के लातेहार जिले में इस्थित एक गाउं है या पहाडियों में इस्थित एक परियाटक अस्थल है और इसे छोटा नाकपूर की रानिस के नाम से भी जाना जाता है नेतरहाट को पहालों की मलिका की नाम से भी जाना जाता है दोस्तों आपने जीके में भी पढ़ा होगा नेतरहाट एक पहाली परियाटक अस्थल है या समूद्र सता से लगभाग 3700 फिट की उचाई परिस्तित है रांची से या करीबन 154 किलो मुटर की दूरी परिस्ति थे दोस्तों अगर आप आना जाना सफर करना चाते हैं तो मात्र आप अराम से दो घंटे तीन घंटे के रास्ते से आप आसानी से आना जाना कर सकते हैं काफी अच्छी रोड पनाई गई है रांची से नेतरहाट की सुर्यदे और सुर्यास्त को देखने आते हैं यहां नजारा नेतरहाट से करीब 20 किलो मुटर की दूरी पर आकरसक धांग से देखा जा सकता है इसके अलावा यहां घागरी अम लोवर घागरी नामक के दो छोटे छोटे जल परपात भी हैं जो परसिद अस्थल है छोटा नाकपुर की रानी के नाम से परसिद नेतरहाट जारखन की राधानी रांची से 156 किलो मिटर पच्चिम में लातिहार जिल्ले में इस्थित है यह समुझ तल से 3700 फिट की उचाई पर इस्थित नेतरहाट में गर्मी के मौसम में परियाटकों की काफी भीड राती है वैसे तो सालो भर यहां ठंड का मौसम बना रहता है घने जंगल के बीच बसे इस जगह की प्रकृतिक सुनरता देखने को ही बनती है परियाटक यहां आने पर परसित नेतरहाट विद्या लए लोद जहरना उपरी घागरी जहरना तता नीचली घागरी जहरना देखने नहीं बोलते है चारखन की दूसरा सबसे बड़ा जलपरपाद बुढ़ा काग जलपरपाद जो 466 फीट नेतरहाट के पास ही इस्तित है नेतरहाट में वन विभाग के अनुमति के साथ सुटिंग भी यहां पर किया जाता है यहां कुछ भागों में बाग बहुते संख्या में पाई जाती है और दोस्तो हाथी और बंदरों की तो परचूर मातरा में पाई जाती है नेतरहाट एक बहुत बड़ा महतपूर्ण परियाटक अस्थल है नेतरहाट की छेतरफल की बात की जाये तो 2489 वर किलोमीटर है वही आब आदी देखी जाये तो 93.31% है जिसमें आदीवासी जाती की भरपूर मात्रा पाया जाता है और दोस्तो नेतरहाट में छीलेवन के बीच एक एब्यारन भी बसा हुआ है जो लोगों को इस भाग के आने के लिए उत्साहित करता है नेतरहाट का तापमान रांची की तोलना में पुरे वर्ष में अच्छा राता है वही दोस्तो आउगमान की बात की जाये तो वहीं मार्ग में निकटतम हवाय अड़ा रांची है जो 156 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है जो की दिल्ली मुंबई कोलकता पटना इत्यादी जगों से जुड़ा हुआ है रेल मार्ग में भी रांची रेल वे स्टेशन है उसके बाद आप बसो या टेक्सियो द्वारा आप आसानी से आउगमन कर सकते हैं और ही दोस्तों सनक मार्ग की बात की जाए तो रांची से नेतरहाट परती दिन बहुत सुईदा उपलब रहती है अब बात की जाए नेतरहाट की जलवाईउं की नितरहाट में जلवाईों जुलाई और अगस्त में बहुत ही अच्छी रहती है और नम भी नहीं होती है गर्मियों के दिनों में नितरहाट की जलवाईों बहुत ही ठंड रहती है यहाँ पठार के जंगलों से गिरा हुआ है यहाँ वन में पाइन का पेड़ काफी मात्रा में पाया जाता है यहाँ कई फ़लो और फूलों का पेड़ है यहाँ फ़लों का खेती भी की जाती है साथ ही यहाँ मलेरिया मुक्त कर दिया गया है अब बात की जाए दोस्तों नेतरहाट में नदियों की तो नदिया का मुई के धारा उत्तर से दच्छिन की और सोन नदी की और है जो सीमा में उत्री भाग के जीले में है परमुक नदी कोयल और उसकी सायक नदी और रंगा और अमानक है ये नदियां पहार और पत्रों से होकर गुजरती है अब बात की जाए दोस्तों नेतरहार्ट में सिच्छन सस्तान की तो दोस्तों नेतरहार्ट भी द्याले जो काफी ज़्यादा परसिद है नॉमबर उनेसे चोवन में राज सरकार दोरा इस आस्थान पर एक पब्लिक स्कूल शुरू किया गया था जहां परवेश सिर्क योग्यता के अनुसार लिया जाता है यहां माता पिता के आई के अनुसार परवेश सूल्क लिया जाता है यहां परवेश सिमा 10 से 12 वर्ष की होती है और लड़कों का उच्चतर माधिमिक परिच्छा के लिए तयार किया जाता है यहां सिच्छा का माधियम हिंदी है लेकिन अंगरेजी और संस्कृत में भी काफी ज़्यादा ध्यान दिया जाता है कई सिर्स में नोकरसा और टेक्नोक्रेट इसी विद्याले से पढ़कर निकले है इस विद्याले के उपर एक वीडियो बना दूँगा इसकी भी एक कहानी है नेतरहाट को भारत में पहलो के मलिका के नाम से भी जाना जाता है तो आप लोगों को कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन आल में क्लिक करना ताकि मैं जब भी वीडियो डालू आपके पास सबसे पहले पहुंचे और हमसे बात करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में फॉलो करें लिंक डिस्क्रेशन में दिया गया है चलिए फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जैं हिंद बंदे मात्राम धन्यवाद